Good morning friends, welcome back to my channel. आज फ्रेंड्स मैं बहुत सारे प्लांट की कटिंग लगा रही हूँ और आज यही मेरा टॉपिक है कि कौन-कौन सी कटिंग हम इस समय लगा सकते हैं विंटर सीजन में। देखिए मैंने दो पॉट में टेंगल हार्ट और वाइंडरिंग जू लगाई है और अभी मैं बहुत सारे कटिंग लेकर आई हूँ और कुछ स्पाइडर प्लांट भी मैं लगाऊंगी। ये देखिए मैंने इसे स्पाइडर प्लांट के पप्स जो निकलते हैं उन्हीं से न्यू प्लांट तैयार किया है। तो पप्स से आप बहुत सारे न्यू न्यू प्लांट तैयार कर सकते हैं और अपने गार्डन में एक प्लांट से ढेरों प्लांट तैयार कर सकते हैं। और जो प्लांट आज मैं आपको कटिंग के लिए बता रही हूँ, ये सारे प्लांट फ्रेंड्स आप कभी भी किसी भी समय पर लगा सकते हैं। ये है पर्पल हार्ट, बहुत ही खूबसूरत पर्पल कलर की पत्तियाँ होती है। तीन से चार इंच की कटिंग आप ले लीजिए और बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाती है। ये सारे प्लांट जितने मैं दिखा रही हूँ आप लोग को, ये यदि अपने गार्डन में आप एक बार ऐड करते हैं तो सालों साल आपके गार्डन में ये सारे प्लांट बने रहेंगे। ये वाइंडरिंग जू पर्पल वाली है और एक ग्रीन वाली भी आती है, वो भी है मेरे पास। तो आज मैं इन सारे प्लांट की कटिंग लगाऊंगी। और जो बिगनर्स हैं, जो gardening की शुरुआत करना चाहते हैं, उनके लिए जितनी भी कटिंग मैं बता रही हूँ वो बहुत आसानी से ग्रो होती हैं। ये देखिए टेंगल हार्ट है, इसमें roots भी निकल गई हैं और ये सारे जितने प्लांट मैं बताऊंगी आज कटिंग, वो बहुत इजी से लग जाती है। तो जो gardening की शुरुआत करते हैं फ्रेंड्स, उनको तो हमेशा इसी तरह के प्लांट लगाने चाहिए, जिससे कि क्या होगा, यदि वो कोई प्लांट लगाते हैं और यदि वो ग्रो नहीं होता है तो उनका मन भी हताश हो जाता है, फिर ऐसा लगता है कि नहीं यार gardening हम नहीं कर पाएंगे। तो ये जितने भी प्लांट मैं आज बता रही हूँ, इनको आप बहुत आसानी से लगा सकते हैं। और जब आप gardening की शुरुआत करेंगे और ये सारे प्लांट लगाएंगे और सारे के सारे ग्रो हो जाएंगे तो आपका भी मनोबल बढ़ेगा और आपको भी gardening में इंटरेस्ट भी होगा और उसके बाद आप gardening की शुरुआत भी करेंगे और बहुत हद तक बहुत सारे प्लांट आप ग्रो करना शुरू कर देंगे। तो देखिए टेंगल हार्ट है, टेंगल हार्ट इसमें roots आ गई हैं। तो बस इनको इस तरह से अगर roots है तो रूट सहित आप लगा सकते हैं, और अगर नहीं है तो कटिंग को बस आप मिट्टी लीजिए। और मैंने इसमें कोई ख़ास मिट्टी नहीं बनाई है, जो मेरे गार्डन की पुरानी मिट्टी है उसी का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, उनको सुखाकर। तो गार्डन की मिट्टी ले लीजिए और रेत है इसमें और वर्मी कंपोस्ट थोड़ा थोड़ा मैंने मिलाया है, बाकी तो मेरे पुराने गमले की ही मिट्टी है। तो बस आपको मिट्टी में इस तरह से वाटरिंग कर लेनी है और जो कटिंग मैं आपको दिखा रही हूँ उन कटिंग को इस तरह से आपको लगाते जाना है और बहुत आसानी से जो है टर्टल वाइन है, टेंगल हार्ट है, वाइंडरिंग जू है, बहुत आसानी से लग जाती है। और ये छोटे-छोटे पॉट मैंने पिछले साल हैंगिंग बास्केट बनाने के लिए मैं लेकर आई थी, जिनमें मैं ये सारे लगा रही हूँ। और जब ये अच्छी तरीके से ग्रो हो जाएंगे तो मैं इसे हैंग कर कर भी दिखाऊंगी। फ़िलहाल तो मैं इन्हें ज़मीन में ही रखूँगी।
छोटे छोटे पॉट हैं, बहुत आसानी से इसमें प्लांट ग्रो हो जाते हैं और जब ये ट्रायल होते हैं तो बहुत खूबसूरत दिखते हैं। तो चलिए मैंने टेंगल हार्ट लगा लिया है और दूसरा प्लांट लगाते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, लगभग दो इंच का ही पॉट है, बहुत छोटा सा ही है और बहुत आसानी से इसमें लग जाता है। तो मैं अगला प्लांट लगा रही हूँ, ये है पर्पल हार्ट, जिनकी पत्तियाँ पर्पल कलर की होती हैं और इसमें फ्लावर्स भी पिंक कलर के आते हैं। बहुत ही खूबसूरत फ्लावर दिखते हैं छोटे छोटे से। तो ये प्लांट तो ऐसा है कि यदि एक बार आप इसे अपने गार्डन में लाते हैं तो ये सालों साल बना ही रहता है, आपके गार्डन से कभी वापस नहीं जाएगा ये। इसकी कटिंग बस आप लगाते जाइए, क्योंकि यदि ये प्लांट बड़ा हो जाता है तो ख़राब सा हो जाता है। तो जब भी आपको लगता है कि प्लांट ज़्यादा बड़ा हो गया है तो बस उसकी ऊपर की टिप वाली जो कटिंग है, तीन से चार इंच की कटिंग ले लीजिए और मिट्टी में लगा लीजिए। और इस प्लांट के लिए तो फ्रेंड्स आप किसी भी मिट्टी में या प्योर सैंड में भी इसे आप ग्रो कर सकते हैं। कोई ज़्यादा विशेष मिट्टी तैयार करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन हमेशा मैं आप लोग से कहती हूँ कि मैं टेरिस पे gardening करती हूँ तो जब हम टेरिस पे gardening करते हैं फ्रेंड्स तो हमें गमलों में ही अपने प्लांट तैयार करने होते हैं, प्लांट लगाने होते हैं। तो हमेशा मिट्टी जो है वेल ड्रेन मिट्टी ही बनानी चाहिए, जिससे कि प्लांट हमारा ख़राब ना हो। ओवर वाटरिंग से अक्सर विंटर में ही प्लांट ख़राब होते हैं तो ओवर वाटरिंग से भी हमको बचना है। और गमले में प्लांट को सुरक्षित रखना है तो उसके लिए ऐसा मिट्टी तैयार करें। ख़ास तौर पर रेत का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। राइस हस्क है भूसा जो आता है चावल का, उसका भी इस्तेमाल कीजिए, जिससे कि पानी अच्छे से ड्रेन आउट हो जाता है। तो देखिए बातों ही बातों में मैंने पर्पल हार्ट भी लगा लिया है और यहाँ पर मैंने बहुत सारे लगभग सात पॉट मैंने तैयार किया है और उसमें अपने गार्डन की मिट्टी जो पुरानी थी उसे सुखाकर वर्मी कंपोस्ट मिलाकर मैं लगा रही हूँ। तो ये है वाइंडिंग जू ये भी बहुत आसानी से लग जाती है। इनकी पत्तियाँ तो इतनी खूबसूरत होती है, पीछे बिल्कुल पर्पल कलर होती है और सामने से शेडेड होती है, हल्की ग्रीन होती है। तो बस छोटी छोटी कटिंग लेनी है आपको और इस तरह से लगा देनी है। आप चाहे तो एलोवेरा जेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और फंगीसाइड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने कुछ भी यूज़ नहीं किया है। आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं क्योंकि बहुत आसानी से ग्रो भी हो जाती हैं। इस वजह से मैं किसी चीज़ का उपयोग नहीं कर रही हूँ, ना ही फंगीसाइड का इस्तेमाल कर रही हूँ, ना तो एलोवेरा जेल का। ये है पर्पल हार्ट मैंने लगा लिए हैं और ये वाइंडरिंग जू पर्पल कलर वाली है, टर्टल वाइन पर्पल वाली है। तो ये भी बहुत आसानी से लग जाती है। ख़ास तौर पर इसे आप बिल्कुल छायादार जगह पे रखिए, वहाँ पर इनकी पत्तियाँ बहुत सुंदर लगती हैं, ग्रीन दिखाई देती है सामने से और पीछे से बिल्कुल पर्पल कलर। तो इन सारे पॉट को मैं शेड एरिया में रखने के लिए तैयार कर रही हूँ।
जिससे कि बहुत ही खूबसूरत दिखे और ये बहुत जल्दी से इजी से ग्रो हो जाती है। तो इस तरह से मिट्टी में आप वाटरिंग कर दीजिए पॉट में भरने के बाद और ऊपर से हल्की सी मिट्टी भी डाल सकते हैं या फिर हाथों से जिस तरह से मैं दबा रही हूँ, उस तरह से आप दबा दीजिए। इसमें बहुत जल्दी रूटिंग हो जाती है, उसके बाद प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो भी हो जाता है। या ऊपर से हल्की सी इस तरह से यदि आपको लगता है कि ऊपर ऊपर रखी हुई है प्लांट की कटिंग तो आप हल्की सी मिट्टी डाल दीजिए और ज़्यादा वाटरिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये सारे प्लांट जितने मैं लगा रही हूँ, इनको लगभग तीन से चार दिनों के बाद ही मैं वाटरिंग करूँगी, क्योंकि अभी विंटर सीज़न है। बाकी सीज़न में आपको कम से कम दो दिन का ब्रेक लेना है, दो दिन बाद वाटरिंग करनी है। और देखिए मैंने पप्स से स्पाइडर प्लांट के जो पप्स निकलते हैं, उससे मैंने इस बार बहुत सारे प्लांट तैयार किए हैं। तो ये प्लांट तो बहुत खूबसूरत दिखता है। शेड एरिया में भी रख सकते हैं आप इसे और दिन भर की धूप आती है, वहाँ पर यदि हम रखते हैं तो इसकी पत्तियों का जो टिप है, जो पत्तियों का ऊपरी है, वो जो है पत्तियाँ थोड़ी सी जलने लगती हैं। तो इस वजह से इसे आप शेड एरिया में ही रखिए, बहुत खूबसूरत दिखता है स्पाइडर प्लांट, किसी भी पॉट में ये लग जाता है और बहुत अच्छे से पूरे पॉट को कवर कर लेता है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इतने सारे कटिंग लगाए हैं और सारे के सारे प्लांट की जो है हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आती है। तो आप लोग भी ज़रूर ये सारे प्लांट यदि आपको आसपास मिलते हैं तो लगाइए। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स, आज का वीडियो ज़रूर आपको अच्छा लगा होगा। यदि आज की वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और जब इस सारे प्लांट की ग्रोथ जब बढ़ने लगेगी तो उसकी अपडेट भी मैं आप लोग से शेयर करूँगी। तो ये सारे प्लांट आप कटिंग से लगाइए और एक बार अपने गार्डन में आप लगाएँगे तो सालों साल आपके गार्डन में ये सारे प्लांट बने रहेंगे। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स, बाय बाय।